सो हेलो दोस्तों, मैं हूं आपका Pyare Gamer और आज की इस वीडियो में आप सभी का स्वागत है। सो गाइस, आज हम बात करने वाले हैं Xiaomi Pad 6 के बारे में एंड इस पैड में जो game turbo है इसके बारे में आज हम बात करने वाले हैं। एंड इस पैड के जो हिडन फीचर्स हैं एंड जो ऐसे ऑप्शन जो गेमिंग में काफ़ी ज़्यादा इम्प्रूवमेंट लेके आता है, सो गाइस उसके बारे में आज हम बात करेंगे। एंड इस game turbo के इतने सारे फीचर्स हैं जो आप नहीं जानते। ऐसा नहीं कि ये सिर्फ पैड में लागू होता है, मतलब कि पैड के लिए ही नहीं है। Xiaomi के मतलब कि Xiaomi, Redmi and MI ये तीनों एक ही है। सो इन तीनों के जितने भी प्रोडक्ट हैं, मतलब कि फ़ोन है या पैड है, सो गाइस उनमें ये जो हिडन फीचर्स मैं बताने वाला हूँ, सो सब में अप्लाई कर सकते हैं। सो सबसे पहले हम बात करते हैं इस पैड के प्रोसेसर की। सो गाइस इस पैड में आपको देखने के लिए मिल जाएगा Qualcomm snapdragon 870 का प्रोसेसर, ऑक्टा कोर प्रोसेसर है 3.2 गीगाहर्ट्ज़ के साथ एंड एट जी बी रैम है and two hundred fifty six G B internal storage है। जैसे कि यहाँ पर आप देख सकते हो two hundred fifty six G B internal storage है। एंड इसमें जो एंड्रॉयड वर्जन है वो 13 का देखने के लिए मिल जाएगा, जो कि, अ, 13 का एंड्रॉयड वर्जन काफ़ी ज़्यादा इन्हेंस रहता है एंड थोड़ा सा बेटर रहता है। एंड यहाँ पर एट जी बी रैम तो है ही है, लेकिन इसको और भी ज़्यादा एक्सपेंड कर सकते हैं, मतलब तीन जी बी और एक्स्ट्रा बढ़ा सकते हैं, मतलब कि आठ नौ दस ग्यारह जी बी इसकी एक्सपेंडेबल यहाँ पर रैम है, वर्चुअल रैम। ओके, उसके बाद यहाँ पर देख सकते हो जो मैं आपको बताने वाला हूँ game turbo के जो फीचर्स उसके बारे में। सो यहाँ पर जैसे ही हम लेफ़्ट स्लाइड करेंगे या राइट स्लाइड करेंगे, सो जो game turbo का ये जो ऑप्शन है वो ऑन हो जाता है, ओपन हो जाता है। एंड सबसे पहले हमें देखने के लिए क्या मिलता है, मिलता है क्लियर मेमोरी। सो जैसे मैं इसमें क्लिक करूँगा, सो अब देखना जादू, जो बैकग्राउंड के ऑप्शन रहते हैं एंड बैकग्राउंड में जो भी कुछ रन होता है यहाँ से क्लीन हो जाता है एंड फ्री चलने लगता है गेम। ओके, यहाँ पर फ्री अप स्टोरेज, जो स्टोरेज भर के रखता है, जो कोई ऐप है या बैकग्राउंड में जो ऐप चलता है एंड स्टोरेज भरते जाता है भरते जाता है, सो उसको फ्री करता है, क्लीन करता है। And do not disturb mode है, स्क्रीनशॉट का है, स्क्रीन रिकॉर्डिंग का ऑप्शन भी है। जैसे यहाँ क्लिक करूँगा ऑटोमेटिक यहाँ स्क्रीन रिकॉर्डिंग ऑन हो जाएगा एंड इसमें क्लिक करूँगा तो यहाँ पर बंद हो जाएगा, ठीक है। एंड उसके बाद ये सेटिंग का ऑप्शन है, ये game turbo की मेन सेटिंग है। एंड यहाँ पर brightness एंड saturation, ये जो ऑप्शन दिख रहा है ई वाला ऑप्शन, इसमें गाइस ग्राफिक्स का सेटिंग है। जैसे कि मैं आपको बताता हूँ, जैसे मैं इसमें क्लिक करता हूँ एंड, अ, एक बार क्लिक करता हूँ, सो देख सकते हो कितना डिम हो चुका है, ना brightness है ना saturation है, एक बार फिर क्लिक करता हूँ, सो यहाँ पर saturation बढ़ चुका है। एक बार फिर क्लिक करता हूँ, सो यहाँ पर brightness बढ़ चुका है। एक बार फिर क्लिक करता हूँ, सो यहाँ पर brightness एंड saturation दोनों बढ़ चुके हैं। मतलब कि जो ग्राफिक्स इन्हेंसमेंट काफ़ी ज़्यादा हो चुकी है एंड जो ग्राफिक्स है और भी अच्छा दिखने लगता है। यहाँ पर कास्ट का ऑप्शन है, यहाँ से डायरेक्ट कास्ट कर सकते हैं बड़ी स्क्रीन में, कंप्यूटर, टीवी में। वाईफाई है, brightness लॉक है, जैसे कि मैं इसको कर देता हूँ। सो यहाँ से हम brightness को बढ़ा या कम कर सकते हैं, ठीक है। इसको मैं बंद कर देता हूँ। एंड उसके बाद यहाँ पर voice changer का ऑप्शन भी है एंड मैं इसको अलाउ कर देता हूँ। एंड जो voice changer है अब मैं उसका यूज़ कर सकता हूँ। सो यहाँ पर नॉर्मल है, गर्ल है, वुमेन है एंड कार्टून है, रोबोट है, मैन है। सो मैं इसमें क्लिक करके मेरी रिकॉर्डिंग करता हूँ, किसमें, कार्टून वाले में। सो यहाँ पर मैं क्लिक करके रखता हूँ। हेलो दोस्तों, मैं हूँ आपका Pyare Gamer. कुछ इस प्रकार की साउंड आएगी एंड मैं रोबोट में करता हूँ। ओके, सो हेलो दोस्तों, कैसे हो आप सभी लोग। सो गाइस इस प्रकार की यहाँ पर साउंड आएगा। ओके, एंड उसके बाद यहाँ पर बैक कर लेते हैं। उसके बाद यहाँ पर क्लिक करते हैं एंड यहाँ पर टाइम वाला ऑप्शन है, जैसे कि आपको टाइमर चाहिए सो यहाँ पर आप क्लिक कर सकते हैं। जैसे कि ये आ चुका है, जैसे कि आप सोचते हैं कि मुझे इतने टाइम तक गेमिंग करना है या इतने टाइम तक कुछ करना है, सो यहाँ पर अलग-अलग टाइमर है, आप अपने हिसाब से यहाँ पर टाइमर को एडजस्ट या बंद कर सकते हैं, चालू कर सकते हैं। सो यहाँ से मैं इसको बंद कर देता हूँ, फिर यहाँ से हम करेंगे तो बंद हो जाएगा। एंड यहाँ पर सबसे मेन ऑप्शन बूस्ट परफॉर्मेंस का ऑप्शन दिख रहा होगा, clean memory automatically, clean up storage and यहाँ पर जो परफॉर्मेंस है वो और भी ज़्यादा बूस्ट हो जाएगा। सो मैं यहाँ पर बूस्ट वाले ऑप्शन में क्लिक करता हूँ एंड परफॉर्मेंस वाले ऑप्शन को मैं कर देता हूँ ऑन। ओके, उसके बाद आप देख सकते हो बिफोर में 52 है एंड जो आफ्टर है वो 60 आफ्टर, ठीक है, 60 एफ पी एस है। सो बिफोर से जो आफ्टर है वो काफ़ी ज़्यादा इन्हेंस एफ पी एस देता है, कुछ इन्हेंस एफ पी एस दिखता है। देखो कितना स्मूथ चल रहा है। एंड इस पैड में 144 हर्ट्ज का रिफ्रेश रेट है। एंड अब मैं बताता हूँ गेम की सेटिंग क्या करना है। गेम की सेटिंग ज़्यादा कुछ नहीं, यहाँ पर सेटिंग में चले जाना है, सबको 100 कर लेना है, लेकिन जो स्नाइपर है उसको 5 में रखना है, ये ध्यान देना 5 में रखना है। कंट्रोल में चल जाना है एंड जितना भी कंट्रोल यहाँ पर मैंने सेलेक्ट करके रखा है एंड कस्टमाइज करके रखा है, आपको भी सेम टू सेम वैसे ही कर लेना है यदि आपको गेम प्ले में इन्हेंसमेंट चाहिए एंड अच्छा गेमिंग करना है तो। जैसे कि आप देख सकते हो मेरा हाई लेवल का डिवाइस है तो मैं यहाँ पर मैक्स सेटिंग में कर सकता हूँ। यदि आपका two G B, three G B, four G B RAM का फ़ोन है तो आप स्टैंडर्ड में एंड यहाँ पर देख सकते हो जो हाई एफ पी एस है उसको हाई में ही रखना। आप कोई भी सेटिंग में खेलो लेकिन जो एफ पी एस है उसको हाई में करके खेलोगे सो गाइस जो गेम प्ले है ना एंड जो स्मूथ है वो उतना ही स्मूथ चलेगा। देखो कितना स्मूथ चल रहा है। एंड मैं जैसे ही सेटिंग में जाऊंगा एंड डिस्प्ले में जाऊंगा, हाई एफ पी एस को नॉर्मल कर दूंगा तो देखना, ये देखो अब फ़र्क देखो, खुद ही फ़र्क देखो, मैं नहीं, आप खुद ही फ़र्क देखो कितना फ़र्क पड़ता है, ठीक है। सो कोई सी भी आप सेटिंग में खेलो, लेकिन जो एफ पी एस है उसको हमेशा ऑन रखना, हाई रखना। सो हाई एफ पी एस में अल्ट्रा में कर सकते हो या मैक्स में भी कर सकते हो, आपकी मर्जी। लेकिन मैं यहाँ पर मैक्स में ही करके रखूँगा क्योंकि मेरे पास अच्छा डिवाइस है, ठीक है। सो मैं यहाँ पर मैक्स का मैं करके रखता हूँ। एंड जो शेडो है उसको ऑन है, जो फिल्टर है यहाँ पर ओशन करके रखा हूँ। एंड जो हाई एफ पी एस है उसको मैंने हाई में करके सेट करके रखा हूँ। साउंड को आप अपने हिसाब से एडजस्ट कर सकते हैं, लेकिन मैं यहाँ पर म्यूज़िक को हमेशा बंद करके रखता हूँ। एंड जो हैप्टिक टच है उसको आप बंद ही करके रखना, मुझे तो पसंद नहीं है। एंड रिकॉर्डिंग का यहाँ से आप देख सकते हो, जो रिकॉर्डिंग कर सकते हैं, जो रिकॉर्डिंग करना चाहते हैं गेम का ही रिकॉर्डिंग, सो यहाँ पर रिकॉर्डिंग का भी सिस्टम दिया है, ठीक है। माई वीडियो में यहाँ पर लो मीडियम हाई है, सो मैं इसमें नहीं करूँगा। यहाँ पर वाइब्रेशन में देखो कुछ में वाइब्रेट है एंड कुछ में बंद कर दिए हैं क्योंकि बहुत ज़्यादा इफेक्ट डालता है गेम में, तो इसलिए मैंने इनको बंद एंड इनको चालू करके रखा है। आप यहाँ पर कर सकते हैं। एंड जो ऑप्टिमाइजेशन है नेटवर्क सेटिंग, उसको यहाँ पर ऑन करोगे सो काफ़ी हद तक अच्छा चलेगा नॉर्मल सेटिंग से, ठीक है। एंड नोटिफिकेशन एंड उसके बाद फ्री फायर मैक्स की सेटिंग मैंने कुछ इस प्रकार का सेट करके रखा है। अब मैं चल जाता हूँ game turbo गेम स्पेस की मेन सेटिंग में एंड इसकी जो सेटिंग्स हैं लाजवाब है एंड गेम को काफ़ी ज़्यादा इन्हेंस कर देता है। सो यहाँ पर इस प्रकार का यहाँ पर ऑप्शन देखने के लिए मिल जाता है सिलेक्ट करने का। सो यहाँ पर मैं फ्री फायर को करता हूँ एंड यहाँ प्लस वाला आइकॉन दिख रहा है, यहाँ पर क्लिक करते हैं। एंड और भी आप गेम स्पेस में कोई ऐप या गेम को ऐड करना चाहते हैं यहाँ पर सिंपल सा ऐड कर सकते हैं। एंड कट करना चाहते हैं सो यहाँ से हम कट भी कर सकते हैं। ओके, सो यहाँ से मैं बैक कर लेता हूँ। उसके बाद सेटिंग में चले जाएंगे, मेन सेटिंग में यहाँ से नहीं जाना है तो यहाँ से भी हम जा सकते हैं। सो यहाँ पर आप देख सकते हो जो ग्राफिक्स इन्हेंसमेंट है ना काफ़ी ज़्यादा, जैसे कि फ्रेम रेट है मेरे इसमें 144 हर्ट्ज़ का फ्रेम रेट है, मतलब रिफ्रेश रेट है। सो यहाँ पर मेरे पास 144 हर्ट्ज़ का है, ठीक है। यहाँ पर रेजोल्यूशन की बात करूँ सो डिफ़ॉल्ट है, मतलब कि फ़ोन में जितना रेजोल्यूशन है उतना ही में रिकॉर्ड होगा या गेम चलेगा। एंड यहाँ पर देख सकते हो फोर एक्स में कर दिया हूँ मैंने, सोलह एक्स में। एंड जो क्वालिटी है उसको मैंने हाई में सेट करके रख दिया हूँ। एंड यहाँ से मैं इसको ऑप्टिमाइज ग्राफिक्स को मैं यहाँ से ऑन कर देता हूँ, जो ग्राफिक्स है उसको ऑप्टिमाइज करेगा ये जो game turbo गेम स्पेस वो। एंड उसके बाद यहाँ पर एडिशनल सेटिंग में चल जाता हूँ मैं। सो एडिशनल सेटिंग में इतने सारे ऑप्शन देखने के लिए मिल जाते हैं। यहाँ पर क्लासिक मोड हो गया, सो कुछ क्लासिक मोड में इस प्रकार का यहाँ पर आपको ग्राफ देखने के लिए मिलता है। एंड प्रो मोड में कुछ इस प्रकार का। एंड कस्टमाइज मैं करूँगा, सो कस्टमाइज में मैं सभी को फुल कर लूँगा। यहाँ पर आप देख सकते हो जो टच वाला यहाँ जो टच कंट्रोल है कुछ इस प्रकार से। सो मैं जितने भी यहाँ पर हाई ग्राफिक्स है, हाईएस्ट देखो सबसे पहले है लोएस्ट, लो, यहाँ पर रेगुलर है, हाई है, उसके बाद हाईएस्ट है। सो मैंने हाई में कर दिया हूँ, हाईएस्ट में कर दिया हूँ। उसके बाद यहाँ पर नीचे चल जाते हैं टच रेसिस्टेंट एरिया। सो यहाँ पर मैंने नॉन में करके रख दिया हूँ एंड लार्ज में भी कर सकता हूँ, मीडियम, स्मॉल। इसमें क्या रहता है इस ऑप्शन से, जैसे हम यहाँ पर गेमिंग करते हैं सो कभी-कभी ये हथेली की यहाँ पर ये जो है ना वो यहाँ पर क्लिक रहता है, क्लिक होने लगता है। सो इसको कम क्लिक होने के लिए सो यहाँ पर उसके लिए स्मॉल है, मीडियम है एंड लार्ज है। लार्ज में रहेगा तो इतनी जो एरिया है ना उसमें क्लिक होगा, कम होगा। नॉन में रहेगा तो यहाँ भी जैसा क्लिक हम करेंगे वैसा क्लिक होगा। ओके, उसके बाद यहाँ पर नीचे चल जाते हैं। जैसे मैंने आपको बताया था जो ग्राफिक्स इन्हेंसमेंट है वो ये है। सो यहाँ पर ये कर दिया मैंने, स्ट्रॉन्ग कर दिया, स्ट्रीम कर दिया। सो यहाँ पर जैसे जैसे मैं ऑप्शन क्लिक करूँगा सो यहाँ पर आप खुद ही देखना वन टू एंड थ्री ग्राफिक्स में कितनी ज़्यादा इन्हेंसमेंट हो रहा है, जैसे फ़र्क देख सकते हो खुद ही और कितना ज़्यादा फ़र्क आता है। सो ये बहुत ही अच्छा ऑप्शन मुझे मिलता है जो Xiaomi का पैड है उसमें या Xiaomi के जितने भी फ़ोन है उसमें। एंड यहाँ से रिस्टोर भी कर सकते हैं, जितने नॉर्मल ऑप्शन रहते हैं उसको हम यहाँ से कर सकते हैं। एंड freefire में ही नहीं, पबजी में, कॉल ऑफ ड्यूटी में, असफाल्ट में एंड जितने भी आप गेम खेलते हो सब में इस प्रकार की सेटिंग होती है। एंड सब में मैं कस्टमाइज़ करके जितने भी ग्राफिक्स हैं उसको मैं हाईएस्ट में करके खेल सकता हूँ। एंड बहुत ही प्यारा यहाँ पर इन्हेंसमेंट रहता है। एंड जो game turbo का जो एक्चुअल एक्सपीरियंस है वो बहुत ही अच्छा रहता है। डिस्प्ले हम चल जाते हैं एंड उसके बाद रिफ्रेश रेट में, सो यदि आपके पास 120 हर्ट्ज़ का रिफ्रेश रेट है सो यहाँ पर 120 हर्ट्ज़ का करके सेट करके हम गेमिंग कर सकते हैं। लेकिन इसमें 144 हर्ट्ज़ का रिफ्रेश रेट है तो मैंने 144 हर्ट्ज़ के रिफ्रेश रेट में मैंने इसको सेट करके रख दिया है। एंड चल जाते हैं एडिशनल सेटिंग में चल जाते हैं एंड डेवलपर ऑप्शन में चले जाते हैं। डेवलपर ऑप्शन मैंने सेट करके रखा है and scroll down, scroll down, scroll down, scroll down, scroll down and यहाँ पर आप देख सकते हो स्मॉलेस्ट विथ है। सो मैं यहाँ पर क्लिक करता हूँ, सो ये 956 की है। मैं इसको कम या ज़्यादा कर सकता हूँ, लेकिन जो 956 की जो डीपीआई है 956 की, सो गाइस इस डीपीआई में यदि गेमिंग करोगे, देखो ये पैड है, इसमें 144 हर्ट्ज़ का रिफ्रेश रेट है, ये इसमें चल जाएगा। यदि आपको नॉर्मल करना है तो यहाँ से आप करके 600 कर सकते हैं, फ़ोन की बात करूँ, या 500 कर सकते हैं, या यहाँ पर यदि और भी अच्छी आ, मतलब कि रेड रेड नंबर चाहिए, ओनली रेड, सो यहाँ से 800 कर लेना, ठीक है। अब मैं दिखाता हूँ आपको कि इसमें इतनी सारी सेटिंग करने के बाद हेडशॉट्स कैसे लगते हैं, ठीक है। सो यहाँ पर ट्रेनिंग ग्राउंड स्टार्ट करते हैं, मैं आपको बताता हूँ हेडशॉट लगेंगे कैसे आप। सो देखते हैं वन टाइम हेडशॉट इसमें कैसे लगते हैं। जैसे मैंने इन पुतलों में मार के देखा तो अच्छा खासा यहाँ पर वन टाइम हेडशॉट लग रहा था। एंड उसके बाद यहाँ पर ट्रेनिंग ग्राउंड में यहाँ पर डेजर्ट ईगल से ट्राई किया तो डेजर्ट ईगल से भी काफ़ी ज़्यादा शानदार यहाँ पर वन टाइम हेडशॉट लग रहा था। ऐसा नहीं कि लगातार बारी बार वन टाइम हेडशॉट या ड्रैग हेडशॉट लगे हैं। देखो हैकर नहीं है, टिप्स एंड ट्रिक का भी यूज़ करेंगे एंड फ़ोन के परफॉर्मेंस को भी यूज़ करेंगे तो अच्छा खासा मिक्सअप करके यहाँ पर हेडशॉट मार सकते हैं एंड प्रो प्लेयर बन सकते हैं, ठीक है। ऐसा नहीं कि डीपीआई बढ़ा लिए, इतनी सारी सेटिंग को आपने यूज़ कर लिया तो हेडशॉट लगेंगे ही लगेंगे, ऐसा कुछ नहीं है भाई। उसके साथ साथ खुद में ही एक क्वालिटी लेके आना पड़ेगा, मतलब कि अच्छा टिप्स एंड ट्रिक यूज़ करना पड़ेगा। एंड टिप्स एंड ट्रिक चाहिए तो यार आ, मेरी चैनल में काफ़ी सारे टिप्स एंड ट्रिक है ड्रैग हेडशॉट के एंड वन टाइम हेडशॉट के, आप फॉलो कर सकते हैं। एंड यहाँ पर काफ़ी ज़्यादा शानदार यहाँ पर गेमिंग एक्सपीरियंस अच्छा देखने के लिए मिलता है game turbo में एंड गेम स्पेस में एंड जितने भी मैंने सेटिंग बताई यहाँ पर उसके हिसाब से यहाँ पर गेमिंग करेंगे तो देखो सकते हो कितने अच्छे हेडशॉट यहाँ पर लग रहे हैं। सो आपको भी हेडशॉट मारना है, आपको भी ऐसे ही गेम प्ले करना है तो यार कमेंट बॉक्स में कमेंट कर देना, ठीक है, कि वीडियो अच्छी लगी या बुरी लगी, जैसी भी लगी आप कमेंट बॉक्स में कमेंट जरूर करना। एंड वीडियो पसंद आती है तो वीडियो को लाइक जरूर करना, चैनल को सब्सक्राइब करके बाजू वाले कॉल पर सेट कर डालना। ऐसी वीडियो चाहिए और तो कमेंट जरूर करना, लाइक से सब्सक्राइब। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में इंटरेस्टिंग वीडियो में। आज के लिए बस नहीं, बाय बाय।